hello friend, hello, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? और आज था, कल था मंडे तो ये मंडे का ब्लॉग है। मैं व्रत रही थी, मंडे वैसे रहती हूँ मैं, पर सावन का सोमवार है तो मैंने सोचा साड़ी पहन लेती हूँ और नहा के आई थी और इयरिंग्स डाल लिए हैं और चार हरी चूड़ियाँ, चार चार। और ये देखिए, मैं किसी ने काट ली हूँ होठ पर तो वो सूज गया है, उसी के लिए बोल रही थी। और इधर देखिए पूजा करने की तैयारी कर ली है, ये तो करके चले गए थे, मेरा काम वाम हुआ, उसके बाद मैं पूजा करने बैठी। तो मैंने सोचा था कि ना, मेरा मन कर रहा था कि साड़ी पहन लूँ तो बस मैंने ये बाहर रखी थी साड़ी, यही डाल ली और सोचा था इसको धुलाई भी करूँगी। तो आज ये कल मंडे का है, आज एडिटिंग कर रही हूँ, आज जाएगा वीडियो। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर भी कर दिया कीजिए। जो भी चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लिया कीजिए। तो इधर देखिए, मेरे इधर भी शिवलिंग रखे हैं मंदिर में, वाइट वाले जो होते हैं, और बाहर भी मैंने रखे हैं। तो मैं मंदिर नहीं गई थी, लेट हो गई थी और घर में ही पूजा कर ली थी मैंने। तो ये तो करके चले गए थे, बस मैं कर रही थी अपनी पूजा। ये है कि ना घर में करो या बाहर करो, दिल से पूजा होनी चाहिए। और तो मेरी पूजा हो चुकी है लगभग, और ये देखिए बाहर भी करके आ गई मैं पूजा। और उसके बाद में इतनी गर्मी लग रही है, बाल खुले हुए कि बहुत ज़्यादा गीले हैं बाल मेरे। तो पहले सबसे पहले साड़ी चेंज करूँगी और बाल देखिए मैंने ऊपर कर लिए। साड़ी सच में कोई मेरे से बोले कि पूरे दिन पहन के काम कर, चैलेंज रख दे, इतना मुश्किल हो जाएगा, या तो मैं ही बीमार हो जाऊँगी या साड़ी कोई फाड़ लूँगी, क्योंकि मेरे बस की नहीं है साड़ी पहनना। और ये देखिए बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, जो चीज़ नहीं पहनो ना, पहनते रहो तो उसकी आदत होती है। वैसे कंपलसरी है, साड़ी पहन के अच्छा लगता है कभी कभी, हर कपड़ा पहनना चाहिए, अच्छा लगता है, पर मेरे से नहीं पहनी जाती। और ये है शाम का टाइम, तो मैं इधर बना रही हूँ साबूदाने की खीर। कढ़ाई में पहले मैंने घी दिया है, देसी घी, और साबूदाने को फुला के रख दिया था एक से आधा घंटा। उसके बाद उसका पानी निकाल दिया है। तो ये देखिए पहले इसको फ्राई करती हूँ अच्छे से घी में। और आप लोग इस तरह से खीर बनाओगे ना, बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी बनती है। खाली साबूदाने को दूध में डाल दो तो इतना टेस्ट नहीं आता जितना घी में फ्राई करके आता है। तो इधर लिए मैंने बादाम और काजू, इनको कूट लूँगी, इसी में डाल दूँगी फ्राई करते टाइम ही। और मैं सावन के सोमवार में मिठाई खाती हूँ, वैसे तो मैं फलार वाले व्रत रखती हूँ, जैसे सेंधा नमक वगैरह खाती हूँ, और अन्न तो नहीं खाती वैसे भी, पर आज के दिन जैसे सावन का सोमवार है तो मैं मीठाई फलार करती हूँ। मतलब जैसे आलू की हलवा बना लिया या साबूदाने की खीर बना ली, ऐसा ही कुछ खाती हूँ मैं।
तो इधर मैंने काफ़ी देर हो गई थी फ्राई करते हुए तो मैंने दूध डाल दिया है और दूध गर्म करके रख लिया था मैंने। तो ये देखिए खीर काफ़ी टाइम हो गया, सिम गैस पर बन रही थी, बन चुकी है और रबड़ी जैसी हो गई है एकदम से। तो मैंने इधर डाल दिया इसमें मीठा और ये भी आने वाले हैं ड्यूटी से तो उससे पहले ही बना के रख दूँ क्योंकि ये भी व्रत हैं और चाय भी बन रही है मेरी इधर। तो ये देखिए खीर मैं निकाल लेती हूँ, बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी खीर बनी है, बनी थी। और आज ये देखिए खीर मैंने निकाल ली है और रख देती हूँ और चाय भी छान के रखती हूँ, तब तक बर्तन वगैरह तो भी साफ़ कर दूँगी। और सच में गर्मी इतनी है इतनी है कि मई जून में भी इतनी गर्मी नहीं थी और इस टाइम पे चिपचिप वाली गर्मी है, बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है, बहुत ज़्यादा गर्मी से। तो मेरा इवनिंग का रूटीन भी कुछ इस तरह से बिज़ी रहता है और ये है दूसरे दिन, आज का ही morning का। तो ये देखिए फ़ैन भी चलते रहते हैं और इतनी ज़्यादा गर्मी लगती है। ये वाला टॉप आपने मेरा देखा होगा तो ये था पूरी बाजू का, इसकी बाजू सी मतलब क्या हुआ था, वो खिंच गई थी तो मैंने वो निकाल दी है, हाफ़ बाजू का कर दिया इसको। और इधर कर रही हूँ पहले सोफ़ा वगैरह ठीक डस्टिंग तो morning का और इवनिंग का मतलब दोनों का रूटीन है ये। शाम को भी इतना बिज़ी रहती हूँ कि कपड़े वगैरह तय बनाओ, झाड़ू वगैरह लगाओ, सब्ज़ी की तैयारी करो, चाय वगैरह बनाओ और सुबह को तो रहना ही रहना है, क्योंकि बेटा भी स्कूल जाता है उसके लिए करके दो, फिर इनके लिए भी ड्यूटी के लिए तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। मेरा काम काफ़ी लेट होता है, बारह बजे डेली ख़त्म होता है। आप लोग बोलोगे सुबह उठती क्या बजे तो साढ़े छः बजे उठती हूँ, क्योंकि रात को बारह बज जाते हैं सोने में। काम ख़त्म हो जाता है रात को दस बजे, ग्यारह दस बजे, साढ़े नौ, दस बजे मेरा काम ख़त्म हो जाता है। बेटा पढ़ाई करता रहता है तो सोते नहीं है इतनी जल्दी और वो पढ़ाई करता है, उसके बाद में ही बारह बजे के लगभग सोते हैं, तब तक मैं मोबाइल वगैरह देखती रहती हूँ। और इसी तरह से सच में बहुत मुश्किल, ना तो गर्मी में पहनने को, ना खाने को, कुछ भी मन नहीं करता, बहुत ज़्यादा गर्मी है और मेरा तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है गर्मी से सच में। तो ना ये भी बोल रहे थे कि कहाँ से मतलब इसको हाफ़ बाजू का क्यों किया, ढूंढ ढूंढ के कपड़े निकालती रहती है। तो मैं गर्मी में यही लग रहा है कि जितने पुराने निकाल के पहनूँ उतना ही अच्छा है, कपड़े पहनो तो भी गर्मी, ना पहनो तो भी गर्मी। और हाफ़ बाजू का कर लिया, पता है क्या ना कि पसीना जहाँ आता है तो कपड़ा सोख लेता है और जहाँ कपड़ा नहीं है वहाँ पसीना बहता रहता है। तो इधर आ गई हूँ मैं बेड को सेट करने के लिए और जब तक ये छोड़ के आते हैं तब तक सोफ़ा वगैरह बेड वगैरह मैं ठीक कर देती हूँ, क्योंकि फिर इनके लिए लंच नाश्ता बना के देना है। तो जिस दिन संडे होता है उस दिन तो नहीं उठता तो नहीं कर पाती हूँ, और जिस दिन उठ जाता है तो जल्दी कर लेती हूँ। और बस तो इसको ठीक कर लूँगी और उसके बाद में लगूँगी मैं अपने काम से। तो देखिए बेड वगैरह मेरा सेट हो गया है और इतना डेली का कपड़ा वगैरह मारते रहो फिर भी धूल सी हो ही जाती है, पता नहीं कहाँ से होती है। तो इधर देखिए मेरा सारा मतलब खाना पीना सब कुछ हो गया था मतलब कि बन गया था, <laughs> खाया नहीं था मैंने, बन गया था। और उसके बाद मैं अभी लगा रही हूँ, अंदर से तो झाड़ू लग गई थी तो किचन में ये चले गए, काफ़ी देर हो गई, आधा पौना घंटा हो गया होगा। तो उसके बाद मैं किचन को उसको हटाओ ना, पैरदान किचन में जो मैट सी पड़ी है उसको तो उस पर कुछ ना कुछ गिर जाता है। तो ये देखिए मैं बाहर भी झाड़ू लगा रही हूँ और बाहर पोंछा लगाने वाला आता है, वो क्या करता है ना कि जितना जितना बीच खाली दिखेगा उतने में ही ऐसे ही करके पोंछा लगा देता है। एक बार बाल्टी नीचे रखेगा और कपड़ा भिजा के ऊपर से पूरे में लगाता जाता है। तो इसलिए मैं खुद से झाड़ू लगाती हूँ और अपने सामने सामने खुद से पोंछा मारती हूँ। दो तीन दिन में जब या तो वो मार जाता है तो ये देखिए मैं खुद से ही मार रही हूँ, अपना पैरदान वगैरह हटा के नहीं, वो कुछ भी नहीं हटाता, बस सामने सामने और मिट्टी सी यूँ ही रहती है, वो पोंछा लगाता है ना तो मिट्टी सी यूँ ही रहती है। मैं सोचती हूँ अगर मैंने घर में लगा लिया इसको काम वाले को तो जो काम वाली होती हैं वो ऐसी तरह से काम करते हैं, नहीं करती। और सामने ठाड़े रहो तो बोलते हैं कि चिक चिक करते हैं मकान वाले, मकान जो होते हैं तो इसलिए मैं खुद ही कर लेती हूँ, मैं नहीं लगाती किसी को। तो मुझे पसंद भी नहीं आता है तो यही था मेरा बिज़ी रूटीन और हम हाउस वाइफ का यही ज़िंदगी है, यही रूटीन है। तो चलिए फिर मेरा कैसा लगा बताना ज़रूर आप लोग और बहुत मुश्किल हो रखा है गर्मी में, सच में ऐसा लगता है कि फ्रिज खोल लेती हूँ ना तो सामने उसके ही खड़ी रहती हूँ कि इसके ही सामने खड़ी रहो, ऐसा लगता है किसी हरिद्वार गए थे तो इतना ठंडा पानी लग रहा था उसमें गंगा जी में कि बहुत ज़्यादा तो लग रहा था, इसी में पड़े रहो, निकलो ही ना, सच में ऐसा लगता है कि कोई ठंडी चीज़ ऐसी मिल जाए जिस उसी में पड़े रहो, बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, फ़ैन तो काम भी नहीं कर रहे और एसी भी कितना चलाओ, रात को चला के सो, फिर दिन में भी चलाओ तो कितना एसी भी चलाओ, उसको भी रेस्ट <laughs> देना ज़रूरी होता है। और काम करेंगे तो गर्मी लगती ही लगती है। तो चलिए फिर वीडियो का एंड करती हूँ, कल मिलती हूँ आप लोगों से एक न्यू वीडियो के साथ में। और आप लोगों को मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना है, इंस्टाग्राम में मेरा शिल्पी शर्मा, और उस पर भी रील बनाना शुरू कर दिया है मैंने। चलिए तो फिर बाय, कल मिलते हैं आप लोगों से।